अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कहते हैं, रखे गर अर्जुन सा लक्ष्य और एकाग्रता अगर हम, नहीं रोक सकती कोई भी मुश्किल फिर कदम। वास्तव में असंभव को संभव करने का आधार, लौकिक व पारलौकिक सर्व प्राप्तियों का आधार एकाग्रता की शक्ति ही है। इस शक्ति के वास्तविक अर्थ और महत्व को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। तो सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 12 December 1983 के महावाक्यों पर। इसका टॉपिक है एकाग्रता से सर्व शक्तियों की प्राप्ति। तो सब परमात्मा कहते हैं कि एक ही समय एक ही संकल्प, यह एकाग्रता की शक्ति अति श्रेष्ठ है। यह संगठन की, एक संकल्प की एकाग्रता की शक्ति जो चाहे वह कर सकती है। जहाँ एकाग्रता की शक्ति है वहाँ सर्व शक्तियाँ साथ हैं। इसलिए एकाग्रता ही सहज सफलता की चाबी है।
परमात्मा हम सब बच्चों को एकाग्रता का महत्व बता रहे हैं कि अगर एक ही संकल्प में और संगठित होकर के कोई बात विचार की जाती है, संकल्प किया जाता है, तो उसमें बहुत सफलता प्राप्त होती है। इसलिए संगठन के रूप में मान लो अगर कहीं पर 25-50 का संगठन है और सभी एक ही शुद्ध संकल्प में स्थित हो जाएं, एक पवित्र संकल्प करें, उसकी बहुत सारी सिद्धियां प्राप्त होने लगेंगी।
जी।
हर सिद्धि, हर शक्ति, हर कार्य के लिए एकाग्रता चाहिए। चाहे साइंस ने इतनी अच्छी इन्वेंशन की है, अगर उसकी मन की बुद्धि की स्थिरता नहीं होती, एकाग्रता नहीं होती, तो इतनी रिसर्च नहीं की जा सकती।
बिल्कुल।
साइलेंस चाहिए, एकाग्रता चाहिए। तो परमात्मा हम सब बच्चों को इसका महत्व बता रहे हैं कि अगर कोई भी सिद्धियां आपको प्राप्त करनी है, किसी भी क्षेत्र में सफलता प्राप्त करनी है, तो उसके लिए मन और बुद्धि की बहुत एकाग्रता चाहिए। और अपने साथ साथ जो भी साथ रहते हैं वो सब अगर एक ही संकल्प में स्थित हो जाएं तो बहुत बड़ा विश्व परिवर्तन का कार्य हो सकता है।
जी।
अगर ये संकल्प हो कि ये परिवर्तन हो, इस चीज़ का परिवर्तन होना चाहिए और सब एक संकल्प कर लें, तो संकल्प एक बहुत बड़ा बल है।
हम्म।
उस बल के आधार से इस सृष्टि का परिवर्तन हो सकता है। कलयुगी सृष्टि को अगर परिवर्तन करना है तो पवित्र ब्राह्मणों के संगठन का एक संकल्प चाहिए।
जी।
वो संकल्प एक बहुत बड़ी ज्वाला का रूप बनता है। उस ज्वाला के अंदर कोई भी चीज़ परिवर्तन हो सकती है। इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं, अगर सर्व सिद्धियां प्राप्त करनी है, सर्व शक्तियां प्राप्त करनी है, तो इस एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ। एकाग्रता माना मन और बुद्धि की स्थिरता, जिसमें कोई भी प्रकार के संकल्पों की हलचल न हो।
जी।
संकल्प है, शून्य नहीं है, जड़ता नहीं है, लेकिन वो एक संकल्प है, मैं एक बहुत पवित्र शुद्ध आत्मा हूँ, मैं शांत स्वरूप आत्मा हूँ, ये संकल्प है।
जी।
लेकिन उस संकल्प में स्थिरता है, हिलता डुलता नहीं, एक संकल्प है। और सबके संकल्प जब उस एक स्वरूप में स्थित हो जाएंगे तो उसके जो वाइब्रेशन है वो सृष्टि का परिवर्तन कर सकते हैं, नेगेटिविटी को बदल सकते हैं।
परमात्मा कहते हैं कि एक श्रेष्ठ आत्मा के एकाग्रता की शक्ति भी कमाल कर दिखा सकती है। तो जहां अनेक श्रेष्ठ आत्माओं के एकाग्रता की शक्ति संगठित रूप में है, वह क्या नहीं कर सकते। जहां एकाग्रता होगी वहां श्रेष्ठता और स्पष्टता स्वतः होगी। मतलब एकाग्रता का श्रेष्ठता और स्पष्टता से क्या संबंध है, स्पष्ट करें।
क्योंकि जब बुद्धि एकाग्र हो जाती है तो जैसे पानी, बहता हुआ पानी अगर एक जगह पर स्थिर करते हैं, एकाग्र करते हैं, तो एकाग्र होने के बाद धीरे धीरे उसमें जो कण है, मिट्टी धूल है, वो नीचे बैठ जाती है, उसके अंदर स्पष्टता आ जाती है।
जी।
वो पानी ऐसा हो जाता है जैसे कांच का रूप है, उसके कितना भी गहरे कोई वस्तु पड़ी होगी बड़े रूप में दिखाई देने लगेगी।
जी। हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं जितने मन और बुद्धि की एकाग्रता बढ़ती जाएगी उतने विचारों में स्पष्टता आती जाएगी, क्या करना है क्या नहीं करना, क्या रॉन्ग है क्या राइट है, उसको स्पष्ट जान सकेंगे। और जब स्पष्ट जान लेंगे तो श्रेष्ठ कर्म होने लगेंगे, श्रेष्ठता आ जाएगी।
हम्म।
श्रेष्ठता नहीं है उसका कारण है मन और बुद्धि की स्वच्छता नहीं है, और स्वच्छता नहीं है इसका कारण है एकाग्रता नहीं है।
जी।
एक दूसरे से लिंक है।
हम्म।
अगर हमको श्रेष्ठ कर्म करने हैं, हमारे हर कर्म, हमारे हर संकल्प, हमारे हर बोल श्रेष्ठ हों, उसके लिए मन और बुद्धि की एकाग्रता चाहिए। एकाग्रता से श्रेष्ठता आएगी और श्रेष्ठता का आधार स्पष्टता है। जितना स्पष्ट होता जाएगा, बुद्धि स्वच्छ होती जाएगी, उतना सब बातें दिखाई देंगी, राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, और स्पष्ट होने के कारण हम श्रेष्ठ कर्म कर सकेंगे।
परमात्मा कहते हैं कि किसी भी नवीनता की इन्वेंशन के लिए एकाग्रता की आवश्यकता है, चाहे लौकिक दुनिया की इन्वेंशन हो, चाहे आध्यात्मिक इन्वेंशन हो। एकाग्रता अर्थात एक ही संकल्प में टिक जाना, एक ही लगन में मगन हो जाना।
यही एकाग्रता है कि अगर हम एक ही संकल्प में, एक शुद्ध संकल्प में, नेगेटिव संकल्प में नहीं, एक ही शुद्ध संकल्प में टिक जाएं, स्थित हो जाएं, तो बहुत चमत्कारिक कार्य हो सकते हैं।
जी।
परमात्मा कह रहे हैं दुनिया के अंदर भी कोई रिसर्च की जाती है, नई इन्वेंशन की जाती है, तो वो इन्वेंशन करने वाला व्यक्ति बहुत शांत एकांत में चला जाता है, एकाग्रचित हो जाता है, फिर नई इन्वेंशन उसके बुद्धि में आती है, प्लान आते हैं।
जी।
ऐसे ही इस आध्यात्मिक मार्ग में भी कोई भी चीज़ की रिसर्च करनी है, प्रयोग करने हैं। हम कहते हैं हम योग के प्रयोग करें, मन और बुद्धि भटक रहा है तो प्रयोग कैसे करेंगे?
बिल्कुल।
वैसे भी कोई कार्य करना होता तो हाथ हिलना नहीं चाहिए, ठीक होना चाहिए।
हम्म।
स्थूल में शरीर भी एकाग्र चाहिए। तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं जितनी आपकी बुद्धि की एकाग्रता है, मन की एकाग्रता है, दिल के भावनाओं की एकाग्रता है, उस एकाग्रता के आधार से आपको सब सिद्धियां प्राप्त हो जाएंगी।
जी, परमात्मा कहते हैं कि एकाग्रता अनेक तरफ का भटकाना सहज ही छुड़ा देती है। जितना समय एकाग्रता की स्थिति में स्थित होंगे, उतना समय देह और देह की दुनिया सहज भूली हुई होगी, क्योंकि उस समय के लिए संसार ही वह होता है जिसमें ही मगन होते।
मैं आत्मा एक लाइट हूँ, इस स्वरूप में आत्मा स्थित हो जाए और फिर बाबा को भी उसी स्वरूप में देखे। अगर मन और बुद्धि अपने स्वरूप पर और परमात्मा के स्वरूप पर एकाग्र हो जाएगी तो देह और देह की दुनिया सब बातें अपने आप सब भूल जाएंगी। जिनको भूलने की हम मेहनत करते हैं वो अपने आप भूल जाएंगी, लेकिन हमारे स्वरूप में एकाग्रता चाहिए।
हम्म, बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि एकाग्रता की शक्ति से किसी भी आत्मा का मैसेज उस आत्मा तक पहुंचा सकते हो, किसी भी आत्मा का आह्वान कर सकते हो, किसी भी आत्मा की आवाज़ को कैच कर सकते हो, किसी भी आत्मा को दूर बैठे सहयोग दे सकते हो। वह एकाग्रता जानते हो ना, सिवाय एक बाप के और कोई भी संकल्प ना हो। एक बाप में सारे संसार की सर्व प्राप्तियों की अनुभूति हो, एक ही एक हो।
ऐसी एकाग्रता का अभ्यास जिसमें एक बाबा ही संसार है, बाबा के सिवा और कोई भी बुद्धि में अगर नहीं है, तो इतनी अच्छी शक्तिशाली मनसा हो जाती है, एकाग्रचित हो जाती है, जो किसी की आवाज़ को हम कैच कर सकते हैं, सुन सकते हैं।
जी।
कोई को सहयोग की ज़रूरत है उसको हम सहयोग दे सकते हैं, कोई को कोई का मैसेज देना है तो संकल्प की शक्ति से हम दे सकते हैं, क्योंकि एकाग्र संकल्प है, स्थिर संकल्प है, तो बाबा की भी टचिंग आती रहती है।
जी। बिल्कुल।
और उसकी टचिंग से, परमात्मा की टचिंग से हम किसी भी आत्मा की सेवा कर सकते हैं। इसको ही हम मनसा सेवा कहते हैं। मनसा सेवा के लिए पहले मन और बुद्धि की एकाग्रता चाहिए।
जी।
जब बहुत एकाग्रता होगी, स्पष्टता और श्रेष्ठता होगी, तो परमात्मा की शक्तियाँ, उनकी किरणें आएंगी और उस किरणों को हम दूसरे तक, दूर दूर तक पहुंचा सकते हैं।
बिल्कुल।
किसी भी कोने में बैठी हुई आत्मा अगर भगवान को याद कर रही है तो भगवान कहता है मैसेंजर उसको मैसेज दे सकता है।
हम्म।
परमात्मा डायरेक्ट उसको मदद नहीं करता, अपने बच्चों के द्वारा ही कराएगा, लेकिन बच्चों की एकाग्रता ही उस सेवा में सफलता लाएगी।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं एकाग्रता का अभ्यास करो और एकाग्रता में मन और बुद्धि भी एकाग्र हो और साथ साथ परमात्मा की तरफ ही ध्यान हो।
बिल्कुल।
एक वृत्ता, एक बाबा, दूसरा न कोई, कोई भी दूसरी संसार की बात जब बुद्धि में नहीं रहेगी, उसमें टिक जाएगी, तब ये सेवा कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि पुरुषार्थ द्वारा एकाग्र बनना वह अलग स्टेज है, लेकिन एकाग्रता में स्थित हो जाना वह स्थिति इतनी शक्तिशाली है। ऐसी श्रेष्ठ स्थिति का एक संकल्प भी बाप समान का बहुत अनुभव कराता है। अभी इस रूहानी शक्ति का प्रयोग करके देखो, इसमें एकांत का साधन आवश्यक है।
क्योंकि बिना एकांत के एकाग्रता का महत्व नहीं है।
जी।
हम अगर एका-, एकाग्र होकर के बैठे हैं और हलचल हो रही चारों तरफ से, तो हमारे एकाग्र संकल्प दूसरी तक दूर दूर तक नहीं पहुंचेंगे। परमात्मा कहते हैं बाप समान स्टेज, परमात्मा के समान स्टेज है, क्योंकि बहुत काल परमात्मा एकाग्र है। जब वो सृष्टि पर आते हैं तभी थोड़े संकल्पों की हलचल है, नहीं तो सदा काल के लिए परमधाम में तो एकाग्रचित है।
जी।
वो स्टेज परमधाम की स्टेज हमारी बन जाए, आत्मा की बन जाए, और उसमें एकदम स्पष्ट हो, एकदम मैं जो हूँ जैसा हूँ, बाबा जो है जैसा है, इतनी अच्छी एकाग्रता अगर है तो ये एकाग्रता बहुत चमत्कार कर सकती है, बहुत सारे सेवाओं में सफलता दिला सकती है। इसलिए एकाग्रता को बहुत बढ़ाना है और इसी अभ्यास से अनेक आत्माओं का हम भला कर सकते हैं, अपना भी कल्याण कर सकते हैं। परमात्मा तो यहाँ तक कहते हैं अगर आपको अपनी किसी बीमारी पर भी इसके प्रयोग करने हैं तो एकाग्र संकल्प लेजर किरणों का काम करते हैं।
जी।
परमात्मा की ऐसे किरणें जैसे आई और वो किरणें यहाँ से चली गई, उसकी बीमारी भी ठीक कर दी, उसके दुख दर्द को हर लिया। ये बहुत बड़ी सेवा का साधन बन सकता है, लेकिन इसका हमें अभ्यास करना होगा।
परमात्मा कहते हैं कि अभ्यास होने से लास्ट में चारों ओर हंगामा होते हुए भी आप सभी एक के अंत में खो गए तो हंगामे के बीच भी एकांत का अनुभव करेंगे। लेकिन ऐसा अभ्यास बहुत समय से चाहिए, तभी चारों ओर के अनेक प्रकार के हंगामे होते हुए भी आप अपने को एकांतवासी अनुभव करेंगे। वर्तमान समय ऐसे गुप्त शक्तियों द्वारा अनुभवी मूर्त बनना अति आवश्यक है।
अब परमात्मा एकांत के दो भाव सुना रहे हैं।
जी।
एक है कि हम सबको एकाग्र होने के लिए एकांत चाहिए।
जी।
दूसरा परमात्मा कह रहे हैं कि हलचल हो, हंगामे हो रहे हों, अभ्यास ऐसा हो जाए जो उन हंगामों के बीच में, हलचल के बीच में आप एक के अंत में चले जाओ, वो भी एकांत है।
जी।
एक की याद में खो जाओ, यहाँ की बातें सब सुनाई ही न दें, कुछ भी हो रहा है। कई बार ऐसे होता है जैसे कहीं नगाड़े बज रहे हैं और मैं बाबा की याद में खोया हुआ हूँ, उस आवाज़ का मुझ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है।
हम्म। जी।
लोग कहते हैं इतना शोर हो रहा है उसमें भी आप योग कर रहे हो, लेकिन अभ्यास हो गया है अगर, तो हम कितने भी हलचल के वातावरण के बीच में हों, हंगामे के बीच में हों, मन बुद्धि स्थिर किया और बाबा के साथ एकदम मगन हो गए, तो ये आवाज़ डिस्टर्ब नहीं करेगी।
हम्म। बिल्कुल।
तो एकांत एकाग्रता के लिए जरूरी है, लेकिन अभ्यास करते करते हम इस हलचल के वातावरण में भी एक के अंत में खो सकते हैं, उसको परमात्मा एकांत कहते हैं।
हम्म, बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि चलते फिरते स्वप्रति जितना भी समय मिले अभ्यास में सफल करते जाओ। दिन प्रतिदिन वातावरण प्रमाण इमरजेंसी केसेस ज़्यादा आएंगे। अभी तो आराम से दवाई कर रहे हो, फिर तो इमरजेंसी केसेस में समय और शक्तियाँ थोड़े समय में ज़्यादा केसेस करने पड़ेंगे। जब चैलेंज करते हो कि अविनाशी निरोगी बनने की एक ही विश्व की हॉस्पिटल है, तो चारों ओर के रोगी कहाँ जाएंगे? इमरजेंसी केसेस की लाइन होगी, उस समय क्या करेंगे? अमर भव का वरदान तो देंगे ना। स्व अभ्यास के ऑक्सीजन द्वारा साहस का श्वास देना पड़ेगा। होपलेस केस अर्थात चारों ओर के दिल शिकस्त के केसेस ज़्यादा आएंगे। ऐसी होपलेस आत्माओं को साहस दिलाना यही श्वास भरना है।
वर्तमान समय चारों तरफ से तनाव का वातावरण बढ़ता जा रहा है।
जी।
कई आत्माएं अंदर अंदर डिस्टर्ब हो रही हैं, दिल शिकस्त हो रही हैं, निराश हो रही हैं, उनके आगे भविष्य क्लियर नहीं है। इसलिए परमात्मा कहता है चारों ओर मेंटल जैसे दिमाग से डिस्टर्ब होते जा रहे हैं लोग।
जी।
ऐसे लोगों के लिए हॉस्पिटल कहाँ है? यही एक रूहानी हॉस्पिटल है। परमात्मा ने जो हॉस्पिटल खोली है, इस हॉस्पिटल में लाइन लगेगी पेशेंट्स की। और वर्तमान समय दिखाई दे रहा है कि चारों ओर अनेक हॉस्पिटल्स हैं, शरीर के स्वास्थ्य के लिए बहुत सारी हॉस्पिटल्स हैं, लेकिन जो मन डिस्टर्ब है, अंदर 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 व्यक्ति बिल्कुल तनाव में आ गया है, उसके लिए परमात्मा कहता है आपके पास ऐसी दवाइयाँ होनी चाहिए, ऐसे इंजेक्शन होने चाहिए, सांस के लिए आपके पास ऐसी ऑक्सीजन होनी चाहिए जिससे उसमें साहस आ जाए, हिम्मत आ जाए, क्योंकि आत्माएं निराश हो रही हैं, हिम्मतहीन हो रही हैं, वर्तमान परिस्थितियों का सामना करने की उनके पास शक्ति नहीं है।
जी। जी।
और ऐसी आत्माओं की जब लाइन लगेगी आपके पास, तो क्या आपने ऐसा अभ्यास किया है, इतनी अच्छी एकाग्रता है जो परमात्मा की याद का शक्तिशाली करंट आपके पास आए और वो आप दे दो, वो ऑक्सीजन का काम उनके लिए करेगी।
जी।
तो इसके लिए हमें meditation को बढ़ाना होगा, ध्यान को जिसको हम कहते हैं एकाग्रता को बढ़ाना होगा। और जितना हम एकाग्रचित होकर के ऐसे बैठेंगे, सामने कितनी भी अशांत आत्मा आएगी, हमारे वाइब्रेशन से उसकी अशांति दूर हो जाए, हमारे शुभ संकल्प से उसको लगे कि यहाँ से हमें कुछ प्राप्ति हो सकती है।
हम्म।
परमात्मा कहते हैं ये तो लाइन लगने वाली है, क्यों लगने वाली है, लेकिन इसके लिए आप बहुत समय से अभ्यास करो।
बिल्कुल, परमात्मा कहते हैं कि फुर्सत नहीं है यह नहीं कहो, फुर्सत है तो अभी है, फिर आगे नहीं होगी। जैसे लोगों को कहते हो फुर्सत मिलेगी नहीं, लेकिन फुर्सत करनी पड़ेगी, समय मिलेगा नहीं लेकिन समय निकालना है, ऐसे कहते हो ना, तो स्व अभ्यास के लिए भी समय मिले तो करेंगे, नहीं समय निकालना पड़ेगा।
कितना भी हम बिजी हों, लेकिन घंटे में एक मिनट तो निकाल सकते हैं। परमात्मा कहता है बीच बीच में समय निकालो, कंटिन्यू एक घंटा नहीं आप बैठ सकते हो, एक घंटे में एक मिनट, दो मिनट, जैसे संकल्पों की ट्रैफिक को रोक लिया, एकाग्रचित हो गए, परमात्मा की शक्तियों को ऐसे लिया और ऐसे चारों तरफ फैला दिया।
बिल्कुल। जी।
तो ये अभ्यास तो हम बीच बीच में कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कहता है समय मिलेगा नहीं, लेकिन समय निकालो, स्पेशल अपने लिए समय दो, जिससे ये शक्ति एका, एकांत और एकाग्रता की बढ़ जाए और इससे आप फिर बहुत बड़ी सेवा कर सकते हो।
जी। बिल्कुल, परमात्मा कहते हैं कि स्थापना के आदिकाल से एक विशेष विधि चलती आ रही है। कौन सी? फुरी फुरी तालाब।
तो समय के लिए भी यही विधि है, जो समय मिले अभ्यास करते करते सर्व अभ्यास स्वरूप सागर बन जाएंगे। सेकंड मिले वह भी अभ्यास के लिए जमा करते जाओ। सेकंड सेकंड करते कितना हो जाएगा, इकट्ठा करो तो आधा घंटा भी बन जाएगा। चलते फिरते के अभ्यासी बनो। जैसे चात्रक एक एक बूंद के प्यासे होते हैं, ऐसे स्व अभ्यासी चात्रक एक एक सेकंड अभ्यास में लगावें तो अभ्यास स्वरूप बन ही जाएंगे।
बहुत सुंदर मिसाल परमात्मा ने दिया।
जी।
पहले से भी कहते हैं फुरी फुरी तालाब, माना बूंद बूंद से तालाब बन जाता है।
जी।
ऐसे ही अगर हमको एक मिनट मिला, एक सेकंड भी मिला और अभ्यास हमने कर लिया कि मैं इस शरीर से अलग हूँ, तो चलते फिरते कर्म करते अगर ये अभ्यास चलता रहता है तो परमात्मा कहता है एक साथ आप आधा घंटा एक घंटा बैठ के अभ्यास नहीं कर सकते हो, तो बीच बीच में करते चलो करते चलो तो काफ़ी समय हो जाएगा जो ये अभ्यास के अंदर गिनती में आ जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
एक मिनट करो, आधा मिनट करो, जब समय मिले शरीर से अलग हो जाओ, एकांत में चले जाओ, एक की याद में खो जाओ। तो ये जो बल है एकांत का, एकाग्रता का, वो बहुत मदद करेगा और कई प्रकार के रिजल्ट सेवा की आपको दिखाई देगी।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि स्व अभ्यास में अलबेले मत बनो, क्योंकि अंत में विशेष शक्तियों के अभ्यास की आवश्यकता है। उसी प्रैक्टिकल पेपर्स द्वारा ही नंबर मिलने हैं। इसलिए फर्स्ट डिवीज़न लेने के लिए स्व अभ्यास को फास्ट करो, उसमें भी एकाग्रता के शक्ति की विशेष प्रैक्टिस करते रहो। परमात्मा ने कहा कि एकांतवासी हो, एकाग्र स्थिति में स्थित हो जाओ। यह है महारथियों का महान पुरुषार्थ।
परमात्मा हम सबको फर्स्ट डिवीजन में आने की बहुत अच्छी विधि बता रहे हैं कि बीच बीच में एकाग्रता का ऐसा अभ्यास करो, स्व अभ्यास से आप फर्स्ट डिवीजन में आ जाओगे।
जी। जी।
जब एकांत मिल जाए आप एक सेकंड में परमात्मा की याद में मगन हो जाओ।
जी।
जितना आप इस एकाग्रता का अभ्यास कर लोगे उतना आपकी स्थिति श्रेष्ठ बन जाएगी, महान बन जाएगी और आप फर्स्ट डिवीजन में आ सकेंगे। ये महारथियों का विशेष पुरुषार्थ है। लेकिन जो नए नए बाबा के बच्चे आते हैं, परमात्मा उनको भी बहुत सहज विधि बताते हैं कि एक की गीत गाओ, एक की याद में रहो, एक की विशेषताओं का वर्णन करते रहो।
जी।
अगर एक वृत्ता एक की याद में आप रहेंगे सदा तो आप एकाग्र हो जाएंगे और एकाग्र होने से आपकी स्थिति एक रस बन जाएगी। तो परमात्मा दोनों बच्चों को, चाहे पुराने महारथी बच्चे हैं चाहे आने वाले नए बच्चे हैं, दोनों को एकाग्रता का विशेष अभ्यास करने की प्रेरणा दे रहे हैं।
हम्म। जी। जी।
एक को कह रहे हैं कि तुम एकांत में जाकर के एक के अंत में खो जाओ, और दूसरी एक तरफ सिखा रहे हैं नए बच्चों को कि आप एक की लगन में मगन होने के लिए एक एक के गीत गाओ, एक एक के गुण गाओ, एक की महिमा करो और साथ साथ एकांत जब मिलती है तो एकांत में एक रस स्थिति का अभ्यास करो जिससे आपकी एकाग्रता बढ़ जाएगी।
जी। जी, बिल्कुल भाई साहब, आज हमने गहराई से समझा कि एकाग्रता का हमारे जीवन में क्या महत्व है और इससे हम कैसे विभिन्न सिद्धियां प्राप्त कर सकते हैं। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि एकाग्रता अर्थात एक संकल्प में टिक जाना, एक की लगन में मगन हो जाना। परमात्मा ने कहा कि एकाग्रता सहज सफलता की चाबी है। जहाँ एकाग्रता है वहाँ सर्व शक्तियाँ सदा साथ हैं। परमात्मा ने कहा कि हंगामे के समय पर एकांतवासी होने के लिए व दिल शिकस्त आत्माओं को हिम्मत व साहस देने के लिए हमें एकाग्रता की शक्ति के अभ्यास को बढ़ाना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, एकाग्रता अर्थात एक ही संकल्प में टिक जाना। एकाग्रता से होने वाली प्राप्तियां, जहां एकाग्रता वहां सर्व शक्तियां साथ होंगी। हंगामे के बीच भी एकांत का अनुभव होगा। किसी भी आत्मा की आवाज कैच कर सकते हो, आवाहन कर सकते हो, वह दूर बैठे सहयोग दे सकते हो। श्रेष्ठता और स्पष्टता स्वतः होगी। देह और देह की दुनिया सहज भूली हुई होगी।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।